Hello friends, welcome back on Awaken Brains once again. आप सब दोस्तों का एक बार फिर से Awaken Brains यूट्यूब चैनल पर एक अपडेट के साथ स्वागत करता हूं। यहां पे ये अपडेट आया है jkssb की तरफ से और अपडेट है, नोटिस है क्लास 4th के कैंडिडेट्स जो second, uh, selection provisional selection list आई है उसके रिगार्डिंग यहाँ पे WITHDRAWAL OF CANDIDATURES FOR THE POST OF CLASS IV POST कहा जा रहा है कि जो भी कैंडिडेट्स जिन्होंने हायर क्वालिफिकेशन अब रिसीव की है, अचीव की है और यहाँ पे वो सिलेक्शन लिस्ट में उनका कहीं ना कहीं नाम आ रहा है, तो वो जो है उन्हें अब अपना कैंडिडेचर विड्रॉ करना पड़ेगा। यहाँ पे हम इसके बारे में इन डिटेल बात करेंगे दोस्तों। अगर आप ये अपडेट Awaken Brains पर देख रहे हैं, ये वीडियो देख रहे हैं, तो इसी तरह के कंटेंट को, वीडियोस को देखने के लिए आगे भी इस चैनल को ज़रूर Subscribe करें, बेल का notification का बटन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर लेटेस्ट अपडेट इन फ्यूचर भी आप रिसीव कर सकें। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो Like, Share और Comment करना ना भूलिए। तो चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अ, यहाँ पे jkssb ने अपनी इन डिटेल बात की है 8575 पोस्टों के बारे में और उसके बाद जो उनने एग्जाम कंडक्ट करवाया उसके बाद यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि यूनिक, अ, जो कैंडिडेचर्स हैं, कैंडिडेट्स हैं वन इज़ टू फोर के रेशियो से, अ, ये जो है बनाया गया था लिस्ट। आ, 9652 यूनिक कैंडिडेट्स और called for the document verification पहले अगस्त सितंबर में, उस तरह से मैक्सिमम और मिनिमम क्वालिफिकेशन जिनकी 10th हमने रखी थी। उसके बाद कोर्ट में ये केस चला गया हायर क्वालिफिकेशन वालों का और उसके बाद कोर्ट ने जो है वो उनको उनका केस रद्द करके, खारिज करके और बाकी सारे कैंडिडेट्स से एक एफिडेविट लिया गया कि उनकी क्वालिफिकेशन जो है ये एज पर प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफ ये जो notification के हिसाब से क्वालिफिकेशन होगी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं whereas board received 153 application, applications for the candidates who have represented before the board for their WITHDRAWAL OF CANDIDATURE। तो जो बच्चे हायर क्वालिफिकेशन वाले थे उन्होंने एक सौ तिरवंजा बच्चे जो ऐसे थे जिन्होंने अपना जो है डॉक्यूमेंट्स वापस ले लिए और उन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाई और उसके बाद एक फ्रेश लिस्ट निकाली गई 5175 बच्चों की और उसके बाद यहाँ पे इसी तरह से ये प्रोसेस चल रहा था। तो आज मैं इन शॉर्ट यहाँ पे बात करूंगा। यहाँ पे अब क्या हुआ, वेयर एज, अ, यहाँ पे during the document verification and after the completion of document verification JKSSB received numerous representations with the request that large number of candidates जो है अब ये बाकी कैंडिडेट्स जिनकी क्वालिफिकेशन हायर नहीं है वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बोर्ड को बता रहे हैं। The large number of candidates who are called for document verification in second phase possess qualification higher than the prescribed for the post and submitting false affidavit before the board. ये शिकायत की गई है एक किस्म की बोर्ड को और अब बोर्ड ने एक फैसला किया इस notification को निकाल के, एक वार्निंग दी। यहाँ पे बताया गया, now therefore in view of the above through the medium of this notice all such candidates, जो भी ऐसे एलिमेंट्स हैं who are graduates before cut off date and have applied for the post of class 4 post and submitted false affidavits before the board are hereby। यहाँ पे एक बात है, कट ऑफ डेट से पहले पहले जो ग्रेजुएट्स थे और गलत फॉल्स एफिडेविट दिए हैं are hereby called upon to withdraw their candidature for the class 4 post within 7 days from the date of issuance of notice. तो यहाँ पे उन ग्रेजुएट्स को जो हायर क्वालिफिकेशन वाले हैं उनको ये एक नोटिस दिया गया है कि खुद ब खुद वेकेट कर दो अपने फॉर्म, अपने कागज, अपने डॉक्यूमेंट्स वापस ले जाओ। और thereafter any candidate who is found to have submitted false affidavit and are graduate before the cut off date, ये बात याद रखना, अगस्त 2020 से पहले जो ग्रेजुएट थे, बाद वाले नहीं, बाद वाले तो बहुत सारे जॉब कर रहे हैं, जो बाद में ग्रेजुएट हुए हैं उनकी कोई गलती नहीं, जो पहले ग्रेजुएट थे और फॉर्म लगा लिया, shall be liable for the cancellation of his her candidature for the class 4 post and debarred from the appearing in future examination against the graduate level post notified by JKSSB in future. नहीं कर पाएंगे ग्रेजुएशन लेवल पे compete, besides lodging to initiation of criminal proceedings as warranted under the law against them. तो यहाँ पे ये बात याद रखना, यहाँ पे आप डर मत जाना, जो भी बाद में जो है ग्रेजुएट हुए हैं उनके लिए नहीं है। यहाँ पे डेट क्लियरली मेंशन की है, अगस्त 28 2020 से पहले जो ग्रेजुएट थे उनको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स को वेकेट करना है, अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से नाम हटा देना है। ये नोटिस जारी किया है JKSSB ने। तो यही इन्फॉर्मेशन थी सारे के सारे उन दोस्तों के लिए जो ग्रेजुएट हैं, अभी ग्रेजुएशन वाले फॉर्म निकलने वाले हैं, आप उनके लिए फॉर्म भरो। अपनी क्वालिफिकेशन जो इतनी मेहनत से आप पढ़ाई आपने की उसको रिस्क पर मत लगाओ, दाव पर मत लगाओ। और यहाँ पे ये मिनिमम और मैक्सिमम क्वालिफिकेशन 10th और 12th की ही थी, इसके लिए इन कैंडिडेट्स के लिए जॉब छोड़ दो और अपनी तैयारी आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए लगा लो। क्यों मैं यहाँ पे ये बता रहा हूँ, क्योंकि आपकी जो मेहनत है, आपने जो ग्रेजुएशन की है वो कहीं कैंसिल हो गई तो क्या फ़ायदा उन 3 सालों को जो कॉलेज में लगाए, जो आपने खर्चा किया पढ़ाई पे इतना। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है, मेरी ये इल्तिजा है उन सारे कैंडिडेट से, यहाँ पे दुखी होने की बात नहीं है। आप आगे आने वाले फॉर्म्स की तैयारी करो, जो एप्लीकेशन फॉर्म्स आगे आने वाली jobs के लिए लगेंगे। तो THANKYOU SO MUCH guys for watching this update. तो दोस्तों यही इन्फॉर्मेशन थी जो मैं आपसे शेयर कर रहा था, आज ही की डेट की ये अपडेट है JKSSB की तरफ से। तो ये अपडेट मैं आपको दे रहा था। I hope कि ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगेगी, आप इसको बुरा नहीं मानोगे और अगर इसमें आप फॉल कर रहे हो तो अपने डॉक्यूमेंट्स को बचाओगे, अपनी डिग्रीज को बचाओगे। THANKYOU SO MUCH guys for watching Awaken Brains and this video. आप जुड़े रहिए इसी तरह से Awaken Brains के साथ। Subscribe का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए और बेल का notification का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाले हर लेटेस्ट वीडियो हमारे एंड से आप देखते रहो। और अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो Like, Share और Comment करना ना भूलिएगा। THANKYOU SO MUCH, God bless you all.